नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और हम देखने वाले हैं कि आप किस तरीके से अपने smartwatch में जो नोटिफिकेशन इशू है उसे सोल्व कर सकते हो। अगर आप कोई भी smartwatch यूज करते हो जैसे कि नॉइस, फायरबोल्ट या बोट, तो उन्हें यूज करने के लिए एक ऐप को डाउनलोड करना पड़ता है आपके फोन में। अगर आपने उस ऐप को डाउनलोड किया होगा तो उस ऐप के जरिए आपको जो सारी परमिशन है नोटिफिकेशन के लिए आपको अलाउ करनी पड़ती है। तो अगर आपने सभी परमिशंस को अलाउ कर दिया है, उसके बाद भी अगर आपकी वॉच में व्हाट्सएप के या किसी भी ऐप के मैसेज शो नहीं कर रहे हैं तो आपको इस इश्यू को कैसे सोल्व करना है हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो ये इश्यू दो तरीके से हो सकती है। पहले केस में ऐसा होता है कि आपके फोन में मैसेज आता है, शो करता है, लेकिन आपकी वॉच में शो नहीं करेगा। मेरे फोन में जो मैसेज है रिसीव हो चुका है व्हाट्सएप का मैसेज, लेकिन इस वॉच में रिसीव नहीं हुआ है। आप देख पा रहे हो कोई भी मैसेज यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो ये होती है एक इश्यू जिसमें आपको आपकी वॉच में मैसेज शो ही नहीं करेंगे। तो इसे सोल्व करने के लिए अगर आप Redmi, Realme, Oppo, Vivo, OnePlus कोई भी फोन यूज करते हो जिसमें आपको ऐप लॉक का फीचर मिलता है, तो आपने व्हाट्सएप को ऐप लॉक में ऐड किया होगा। तो आपको चेक करना है, आपको जाना है सेटिंग्स में, आपके फोन में ऐप लॉक की सेटिंग्स को आपको सर्च करना है। जैसे कि ये है रेडमी का फोन, तो इसमें आपको मिलेगा ऐप्स में, ऐप लॉक में, और इसमें आपको जाना है सेटिंग्स में, और ये जो ऑप्शन है हाइड नोटिफिकेशन कंटेंट, आपको इस पर टैप करना है। और इसमें आपने ऐड किया होगा व्हाट्सएप, अगर आपने ऐड किया है तो आपको इसे करना है ऑफ। आपको व्हाट्सएप को इसमें ऐड नहीं करना है। अगर आप इसमें ऐड करोगे तो आपकी वॉच में मैसेज शो नहीं करेंगे। अब इतना करने के बाद अब अगर मुझे कोई आता है मैसेज व्हाट्सएप में, इसमें रिसीव हुआ है, वॉच वाइब्रेट हुई है, अगर मैं देखूंगा तो आप देखोगे यही मैसेज शो हो रहा है, यही मैसेज आ चुका है। तो इस तरीके से हमने जो इशू है उसे सोल्व कर दिया है। तो अगर आपने भी किसी भी फोन में हो सकता है ऐप लॉक में व्हाट्सएप को ऐड किया है, तो आपको जो हाइड नोटिफिकेशन की जो सेटिंग्स है उसे ऑफ करना है। उसके बाद आपकी वॉच में भी जो मैसेज है शो करने लगेंगे व्हाट्सएप के। अब दूसरे केस में क्या होता है, आपको मैसेज तो आता है व्हाट्सएप से, फोन में भी, वॉच में भी आता है, लेकिन वॉच में आपको शो करेगा केवल कि two messages from two chats, ten messages from three chats, इस तरीके से मैसेज आ चुका है, लेकिन आपकी वॉच में ऐसा शो कर रहा है फोर मैसेजेस फ्रॉम टू चैट्स। तो आपको भी अगर इस टाइप से आ रही है नोटिफिकेशन व्हाट्सएप की, मतलब कि आपको बस इतना पता चलेगा कि व्हाट्सएप से आ रही है नोटिफिकेशन, लेकिन क्या आ रही है और कौन से कॉन्टैक्ट से आ रही है आपको ऐसा पता नहीं चलेगा। तो इसे सोल्व करने के लिए आपको जाना है व्हाट्सएप में सेटिंग्स में, अकाउंट में, प्राइवेसी में और लास्ट में आपको मिलेगा एक ऑप्शन फिंगरप्रिंट लॉक का, आपको इसे ओपन करना है। इसे ऑन किया है तो कोई इशू नहीं है, लेकिन ये जो ऑप्शन है ये होना चाहिए ऑन, ये भी होना चाहिए ऑन, तो हमने इसे रखा है अभी ऑफ। और ये है शो कंटेंट इन नोटिफिकेशन, तो आपको इसे करना है ऑन। अगर ये ऑफ होता है तो इसे ऑन कीजिए। इसके बाद आपको अब सारे मैसेज शो करेंगे व्हाट्सएप से, तो आपको two messages from two chats ऐसा अब शो नहीं करेगा। जो मैसेज है एक्चुअली में वो आपको शो करेगा अब आपकी वॉच में। तो आप देखोगे तो मैसेज यहाँ पे इस तरीके से शो कर रहा है, व्हाट आर यू डूइंग, जो हमने सेंड किया है बस वही मैसेज यहाँ पे शो कर रहा है। तो इस तरीके से आप इन दो टाइप के जो इशू है उसे सोल्व कर सकते हो अपनी वॉच में। लेकिन इतना सब करने से पहले आपको इंश्योर करना है कि जो भी ऐप आप यूज करते हो, फिर चाहे फायरबोल्ट के लिए दाफिट ऐप हो, बोट के लिए बोट क्रेस्ट, बोट हब, कोई भी हो सकता है। इसके अलावा नॉइस के लिए नॉइस फिट, तो इन ऐप्स को आपको सभी परमिशन अलाउ करनी है। जैसे कि मान लेते हैं अगर मैं यूज कर रहा हूँ दाफिट, तो मैं इस पर लॉन्ग टैप करूंगा, ऐप इन्फो पे टैप करना है और फिर ये जो ऑप्शन है ऐप परमिशन, इसमें आपको सभी को करना है ऑन। कॉल लॉग्स तो अलाउ कीजिए। इसके बाद contacts, files and media, location, phone, SMS, ये सभी आपको अलाउ करना है। इसके बाद ही आप जो नोटिफिकेशन है अपनी वॉच में रिसीव कर पाओगे। इतना करने के बाद भी अगर आपकी वॉच में नहीं आ रही है नोटिफिकेशन, तो आप अपनी वॉच को रिसेट करके वापस फिर से पेयर कर सकते हो अपने फोन के साथ। दोस्तों ये था इस वीडियो में। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे Instagram पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।